हलो मैं रायपूर हेल्थ क्लिनिक तात्या पारा तौक 36 गर्षे डाइरेक्टर जीपी सिंग सेक्स समस्याओं में एरक्टाइल डिस्फंक्शन नपून सकता क्या है क्यों होता है और आज मैं इसको ठीक करने के लिए एक घरेलू जबर्जस्त सस्ता और सरल नुस्खा बताऊंगा जिसको आम कोई भी आदमी आसानी से बना सकता है और उसका उप्योग कर सकता है बहुत ही इरक्टाइल डिस्फंक्शन नपून सकता नामर्दी क्या है एक मेल पूरुस इस्तिरी से जब संबंद के लिए जाता है संबंद के दवरान लिंग में तनाव का अभाव कमाना या आता है संबंद के लिए जैसे ही जाता है धीरे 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 रेक्शन डाउन हो जाता है कम हो जाता है हम नपुन सकता यह नामर्दी के नाम से जानते हैं इसके बहुत से कारण हो सकते नंबर वन आता है मानसिक आज का युवा लोग इतना ज्यादा काम में इस्ट्रेस एंजायटी डिप्रेशन मानसिक तनाव पाले हुए हैं जिसकी वजह से सब गड़्वडियां हो हैं याद रखें दिमाग में दितना होगा तो पेनिट में टेंसंन बहुत ही कम आएगा या आएगगा ले नहीं तो से हर्मोनल секs सब्सक्रारита कब आथ दर。 होता है जो लिंग का विकास तना और डिस्चारजिंग शुक्राणू पौरुषक्ति पुरुषके अंदर पुरुषक्त्यों का निधारन करता है यह हार्मौन से फर्स क्लास का बनेगा तो फ्रस्क्लास से संगों का विकास 6.5 से उपर ग्रोध फस्क्लास का तना 10-12 मिनेट से पंदर भीस मिनेट तक की डिस्चारजिंग टार्गेट एक रात में एक बार संबंद हो गया दूसरी तीसरी चोती बार की स्थितियां इसको कहेंगे हम फर्स क्लास की स्थिति यही अगला है हार्मों सारेडिक यहीं स्थरीर में कम जोरी है मसल्स मिकने से तो भी यह सब गरवड़ी हो सकती है ब्यायाम का भाव सारीक स्रम यह बहुत कम करते हैं एक सरसाइज यादी योग प्रनायाम आदी नहीं करते हैं तो भी इस तरह की समस्या हो सकती है नसा बीडी सिगरेट स्राप ड्रक्स एस सब सरीर को एकदम खोखला कर देते हैं मास्टरवेशन ज लडते रते हैं जगारते रते हैं तो भी सेक्सेल इस्तिती ठीक से नहीं प्राप्ट करें अगर इसमें से कोई भी समस्या होगी तो सेक्सेल इस्तितियां हमेशा खराब रती हैं जहां तक हमने कहा था एक बहतरीन फार्मूला बताउंगा यह बहुत सरल सिम्पल और एक बार तो उस फार्मूले को आप नोट कर सकते हैं यह जितनी भी चीज़ें हैं सब 25-25 ग्राम की मात्रा में लेंगे तो पहली चीज़ है स्वेत मुसली चून्ड स्वेत यह सफेत मुसली चून्ड 25 ग्राम अश्वगंधा चून्ड 25 ग्राम गोंद कतीरा 25 ग्राम बबुलका गोंद 25 ग्राम कौँच बीज चून्ड 25 ग्राम सतावरी चून्ड यह सतावर चून्ड 25 ग्राम बिदारी कंद 25 ग्राम ताल मखाना बीज चून्ड 25 ग्राम गोख सुख बहमन सुख 25 ग्राम बहमन शफेद 25 ग्राम सिला जीत 25 ग्राम इस जितनी भी चीजें हैं इनको अलग-अलग पारी कूट पीस करके रख लीजिए इसके अलावा इसब गल इसब गोल की भूशी मिलती है इसब गोल की भूशी 60 ग्राम तुलसी बीज चोंड शाठ ग्राम इस जितनी भी चीजें हैं बारी कूट पीस करके मिला करके रख लीजिए और इसमें लगभग 400 ग्राम रशी वाली मिस्री मिलती है पंसारी की दुकान पर उसको भी बारी कूट पीस करके इसमें मिला करके आज के बरतन में रख लीजिए यह आपका एक जबर्जस्त फर्मूला तयार हो गया है जिसे आप सुबह शाम भोजन या नास्ता के बाद एक घंटे के बाद एक ग्लास दूद लें और एक से दो चमच यानि पांच से दस ग्राम सुबह शाम लिया करें भोजन थोड़ा सा कम लें देखे कुछी दिनों में आपको जबर्जस्त रिस्पांस मिलेगा और सर्दी के सीजन में इसको जरूर बना करके लेना चाहिए योग प्रानायाम कपालभाती अनुलोम बिलोम एक से डेड़ घंटा आप जरूर करें वीड़ी शिग्रेट श्राब ड्रक्स नसा एकद जरूर लें बादाम आठ दस रात को भीगो दीजिए सुबह ले लिया करिए लसी फ्लैक सीट्स लाइए उसको भूनकर रख लिए एक चम्मच 24 घंटे में जरूर लिया करें इस्ट्रेस एंजाइटी डिप्रेसन से बचें और देखिए आपको बहुत ही जबर्जस्त यह मढ़िन के अंदर कि कम जो हैं तो राइपूर घ्लीन थाट्यापार iç रहते हैं सोंड़स्तक सहाट बज़ए सकते हैं और दे के उनक्टर के भूसका है